वाले शेयर्स पर और नतीजों पर। और कल बाजार बंद होने के बाद काफी सारे अहम आंकड़े निकल कर आए हैं। शरद हमारे साथ जुड़ चुके हैं पूरी डिटेल्स के साथ। शरद, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले तो रिजल्ट्स बताइए, कौन-कौन से नंबर्स आए और कैसे रहे?
जी बिल्कुल, गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहले बात करें तो टाटा कम्युनिकेशंस जो है फोकस में रहने वाला है। यहाँ पे देखा जाए तो अनुमान से जो है खराब नतीजे देखने मिले हैं टाटा कम्युनिकेशंस के, और यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्जिन्स में भी दबाव आया है। तो ऑफकोर्स जो है आईटी स्टॉक्स में जो है थोड़ी सी प्रेशर ज़रूर देखने मिल रही है टेलको रिलेटेड। लेकिन दूसरे साइड में मास्टेक के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो है एनालिस्ट एस्टिमेट से बेटर नंबर्स देखने मिले हैं। अब देखिए उनके जो बड़े पीयर्स हैं उनके रिजल्ट्स ख़राब आ रहे हैं, लेकिन मास्टेक के रिजल्ट्स स्ट्रॉन्ग देखने मिले हैं। सीक्वेंशियल बेसिस पे भी लगभग आठ परसेंट का ग्रोथ हुआ है। और अब याद रखिए आगे जाते हुए जो मैनेजमेंट कमेंट्री भी आ रही है इसमें भी जो है स्ट्रेंथ देखने मिल रहा है आगे जाते हुए। और स्पेशली याद रखिए इनका जो मेजॉरिटी ऑफ द बिजनेस है यूके सेगमेंट से आता है, तो उसमें जो है अदर सेगमेंट्स में जो है वहाँ पे ग्रोथ का जो है अनुमान जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। तो मास्टेक के जो है अच्छे नतीजे देखने मिले हैं। इसके अलावा आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ में ऑफकोर्स ऑपरेशनल एक्सपेंसेस के कारण जो है और बहुत सारे इत्यादि अदर एक्सपेंस के कारण बॉटम लाइन नंबर्स पे थोड़ी सी दबाव ज़रूर आई है। और मार्जिन्स में भी देखें तो लगभग आप कह सकते हैं एक सौ आठ बेसिस पॉइंट्स का गिरावट आया है। तो लार्जली आप कह सकते हैं वीक सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले, लेकिन थोड़े से इनलाइन भी कुछ कुछ पैरामीटर्स है। तो ओवरऑल मिक्स्ड कहेंगे हम लोग आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के लिए। तो ये तीन अहम अर्निंग्स हैं, लेकिन आज अहम ट्रिगर्स भी हैं। एंड ऑफकोर्स हमने दो आईटी स्टॉक्स के अर्निंग्स आपको बताए, लेकिन आज जो है निफ्टी आईटी की जो है एक दिग्गज कंपनी, तीसरी कंपनी आ रही है एचसीएल टेक। अब ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पे नतीजे थोड़े वीक साइड ऑफ नंबर्स देखने मिल सकते हैं और थोड़ी सी सीजनली वीक क्वार्टर है उनके पीएनपी सेगमेंट को लेके, तो उस पर ज़रूर या जो है फोकस रखेगा। और इसके अलावा साइंट और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल इंश्योरेंस के भी जो है चौथे तिमाही के नतीजे आने वाले हैं। टीटीके हेल्थ केयर भी फोकस में रहेगा। आज जो है बोर्ड कंसिडर करने वाली है वॉलंटरी डीलिस्टिंग की प्रपोजल, आयन एक्सचेंज में जो है मल करने वाली है स्टॉक स्प्लिट, और आखिर में लक्ष्मी ऑर्गेनिक को भी ज़रूर फोकस में रखेगा, क्योंकि आज जो है कंपनी की बोर्ड मीट होने वाली है जहां पे फंड रेज हो सकती है। और यहां पे जो है एनालिस्ट कम्युनिटी से हमारी बात हुई है तो वो कह रहे हैं कि बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स इस स्टॉक में इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, तो ये जो है आपके रडार में ज़रूर होना चाहिए। लेकिन कुछ स्टॉक्स है जो ओवरनाइट पे जो है न्यूज़ के दम पे फो, फोकस में रहेंगे। एक है Tata Motors, यहाँ पे जेएलआर का स्टेटमेंट आया कि लगभग पंद्रह बिलियन जो पाउंड्स है वो अगले पाँच साल में जो है वो इन्वेस्ट करने वाले हैं अपने ईवी स्ट्रैटेजी को लेके, एक्सेलरेशन को लेके। और याद रखिए ये ऑल इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटीज़ पे जो है टोटल खर्चा होने वाले हैं और नेक्स्ट जेन मीडियम साइज जो एसयूवी है ऑल इलेक्ट्रिक वो होने वाली है। और जो प्री ऑर्डर है ओपनिंग की ऑल इलेक्ट्रिक रेंज रोवर की वो जो है दो हज़ार तेईस के लेटर हाफ, सेकेंड हाफ में जो है स्टार्ट होने वाली है। और कंपनी जो है जेएलआर वो नेट कैश पॉजिटिव हो जाएगी एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक, ये विजन आया है और डबल डिजिट एबिट 2026 तक, तो पॉजिटिव कमेंट्री आ रही है Tata Motors से। बजाज इलेक्ट्रिकल से एक टाइप से आप कह सकते हैं, हमने ये मेंशन भी किया था खबर गरम एक एक सेगमेंट में कल, जहां पे एफ आई की जो है बाइंग देखने मिली। और यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्जेस बैंक जो सेंट्रल बैंक है नॉर्वे की, उन्होंने लगभग 1.77% स्टेक लिया है लगभग 209 करोड़ का। सेलर थे F I small cap world fund. Akshita cotton है तो 1400-1500 करोड़ की मार्केट कैप की कंपनी, लेकिन यहाँ पे एजी डायनामिक फंड्स ने जो है लगभग एक परसेंट स्टेक की जो है बिकवाली की है। इक्विटस स्मॉल फाइनेंस बैंक को आरबीआई को एक नई लाइसेंस आई है जहां से वो फॉरेक्स डीलिंग कर सकते हैं और कल मार्केट आज में ये एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के भी न्यूज़ इसी के ऊपर थी। बैंक ऑफ इंडिया भी फोकस में रहेगा, 7500 करोड़ रुपीस के जो है इक्विटी रेस कंसिडर करने वाले हैं आज के बोर्ड मीट पे। एनबीसीसी जो है 208 करोड़ का नया ऑर्डर आया है उनको। Adani Ports इंटरेस्टिंगली अब अपने डेट बायबैक कंसिडर कर सकती है अप्रैल 22 का बोर्ड मीटिंग में। अब याद रखिए ओवरऑल अदानी ग्रुप का जो आप कह सकते हैं टोटल डेट लेवल्स है वो ऑलमोस्ट 2.27 लाख करोड़ है मार्च के डेटा के हिसाब से। go fashion में भी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट आया है। प्रमोटर जो थे उन्होंने प्लेज रिलीज कर दी है लगभग 12 लाख शेयर्स की, तो स्टॉक में एक पॉजिटिव रिएक्शन जरूर देखने मिल सकता है। लेकिन इसके अलावा बैंक ऑफ महाराष्ट्र भी फोकस में रहेगा और यहाँ पे कंपनी जो है कंसिडर करने वाली है कैपिटल रेजिंग। अब ये रहेगा एफ वाई ट्वेंटी फोर का इक्विटी कैपिटल रेजिंग लगभग 7500 करोड़ का प्लानिंग है और ये बोर्ड मीट है अप्रैल 24 को होने वाली है। और आखिर जो स्टॉक है जो आपके फोकस में रहेगा वो है अल्ट्राटेक सीमेंट। यहाँ पे कंपनी जो है अपनी कैपेसिटी बढ़ाने वाली है बिहार में पाटलिपुत्र के सिटी में, यहाँ पे उनकी ऑलमोस्ट डबल होने वाली है brownfield expansion capacity almost commission हो चुकी है ऑलमोस्ट 4.7 मिलियन टन्स पर एनम की कैपेसिटी पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे डील फ्लोज हो रहे हैं और इम्पोर्टेंट इंडस्ट्री अपडेट्स भी देखने मिल रहे हैं और अर्निंग सीजन में ऑफकोर्स IT space भी फोकस में आज रहने वाला है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया शरद आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो ये कुछ टॉप टेन खबरें हमने आपको बताई, इसके मायने, इसका एनालिसिस और स्टॉक पर क्या इंपैक्ट पड़ सकता है ये भी अभी शरद आपको बता रहे थे। तो यहाँ पर नजर रखिए।